कम दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Indian army Gyan में। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आज की खबर भी बहुत बड़ी अपडेट है ए ए डी को लेकर। तो दोस्तों उसी के बारे में बात करेंगे, खास में बताएंगे कि जो भी बच्चे इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि बहुत सारे ऑफिशियल नए सिलेबस लेके आए हैं आपके लिए और नई नई PDF लेके आए हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। और ये बताएंगे कि आज जो आपको बता रहे हैं कि कहाँ का ये एग्ज़ाम हो रहा है तो इसके बारे में भी बात करेंगे। दोस्तों <clears throat> बता दें कि ये एडी का जो एग्ज़ाम है हमने पहले बताया था आपको कि 27 जून को होगा। यहाँ पे बताएं कि, कि एडी का जो भी एग्ज़ाम है जिसमें टोटल स्ट्रेंथ है नौ सौ छः, ठीक है। पहले थोड़ा बता दें कि ये 25 अप्रैल को था, फिर 30 मई को था, जो कोविड नाइन कोविड नाइन्टीन की वजह से पोस्टपोन हो गया। अब इसकी डेट निकल कर सामने आ चुकी है। तो एक एक करके बात करेंगे सब। पहले एडी की बताएंगे आपको कि एडी का जो 27 जून को है, उसके बाद एआरओ संबलपुर का है जो 1404 बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं। उसके बाद एआरओ कटक का है जो 1412 बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं। उसके बाद एरो एआरओ गोपालपुर है जो 1438 बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो यहाँ पे बता दें कि अप्रॉक्सीमेट पूरे हैं 4855 बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो दोस्तों बता दें कि जो भी यहाँ पे बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं, जो अपना ए ए डी को छोड़कर बाकी अभी बहुत सारे बच्चे जिनका री मेडिकल होना है, जिनका एम एच रिव्यू मिला था उसके बाद उनका मेडिकल हो नहीं पाया, तो वो उनका मेडिकल होना है, तो इसलिए उनका एग्ज़ाम लेट है। तो यहाँ पे हम बता देते हैं आपको एडी का जो एग्ज़ाम है 27 जून को है, ठीक है। तो साथ में ही जो संबलपुर का है उसका भी 27 जून को है, ठीक है। ध्यान से देख लीजिए, एडी और एआरओ संबलपुर, इन दोनों का जो एग्ज़ाम है 27 जून का है। उसके बाद एआरओ गोपालपुर का जिनका मेडिकल बाकी है और एआरओ कटक का जिनका मेडिकल बाकी है, इसलिए इनका जो एग्ज़ाम है 25 जुलाई को दिया, जो कि APS Gopalpur military station Cuttack में होगा, ठीक है। तो ये जो एग्ज़ाम है ये तो आपको बता दें कि एडी सेंटर में ही होगा। तो ये पूरी PDF आप हमारे टेलीग्राम से जो डाउनलोड कर सकते हो। और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए इसके अलावा आपको तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपका रिप्लाई देंगे ज़रूर, ठीक है। तो ये ऑफिशियल लेटर है, आप देख सकते हो 17 मई को यहाँ पे हुआ था। तो ये एग्ज़ाम जो पोस्टपोन हुआ दो बार, तो अब ये इसकी डेट निकल कर आ गई है। जल्दी से तैयारी कीजिए, जिन बच्चों ने रिजर्वेशन करवाना है जल्दी से रिजर्वेशन करवा लीजिए। यहाँ पे बता दें कि हेडक्वार्टर गोपालपुर का है, यहाँ पे देख सकते हैं हेडक्वार्टर गोपालपुर से ये इशू हुआ है, ठीक है। जो जो भी बच्चे जिन्होंने रिजर्वेशन करवाना है रिजर्वेशन करवाइए और हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए जो भी इंडियन आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।